नमस्कार दोस्तों स्वागते आपका हमारे यूट्यूब चैनल ग्यान समदानमी मैं हूँ जोती दोस्तों अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर ले चली दोस्तों जानते हैं आज की इस वीडियो में आने वाले साल यानि की साल 2023 में बरिशवराशी के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है साल 2023 यानि की टोरस के लिए तो चली दोस्तों जानते हैं दोस्तों ये निया साल ब्रिशवराशी के जातकों के लिए काफी सारी नई उमीदों और खुशियों से बरा होगा वहीं दोस्तों नई साल का अनंद लेने के लिए ब्रिशवराशी के जातकों को कुछ कठिनाईयों का सामना भी करना पड़ेगा लेकिन फिर भी आप अपने सरवतम परिनामों को प्राप्त करने के लिए कठिनाईयों को दूर कर देंगे तो आपको बहुत ही दोस्तों प्रयास जितना प्रयास करेंगे उतना ही अधिक फल आपको साल 2030 में मिलने वाला है बरिशवराशी के जातकों को दोस्तों बरिशवराशी के जातकों के लिए आर्थिक सिति करियर व्यपार स्टूडन्स की शिक्षा और उनकी लव लाइफ परिवार की जीवन के सिति कैसी रहेगी तो आईए दोस्तों जानते हैं विस्थार से सबसे पहले हम जानते हैं आपकी आर्थिक सिति के लिए आने बिश्यव राशी के जातकों के लिए अगर आर्थिक स्थिति की बात करें तो दोस्तों आर्थिक स्थिति आपकी इस वर्ष अच्छी रहने वाली हैं आपके खर्चे तो बढ़ेंगे लेकिन आपकी आमदनी में भी इस वर्ष काफी ज्यादा वरिदी और इजाफा होगा आम तक इसमें खासा सुधार देखने को मिलेगा विया पारियों के लिए भी साल 2023 काफी अच्छा रहेगा लेकिन कुछ कानूनी प्रिक्रियाओं से आपको गुजरना होगा वहीं शेयर बजार से आपको आक्समी कलाब होने की संभावना इस वर्ष प्रबल रहेंगी धार्मी कार पर भी इस वर्ष आपका खर्चा होने वाला है बरिशवराशी के जातकों का जीवन शेली में सुधार के साथ साथ इस वर्ष आप गेहनों की खरीद भी कर सकते हैं जिसमें दोस्तों धन खर्च हो सकता हैं संपती के मामले में कुछ कठिनाईयों का सामने आपको करना लेकिन दोस्तों कुछ नई जमीन जाइजाद खरीदते हुए भी आपकी आर्थिक सिति काफी अच्छी रहेगी तो साल 2023 में आपकी आर्थिक सितिक अगर बात की जाए बरिशवराशी के जातकों के तो इस वर्ष काफी मजबूत रहेगी चलिए दोस्तों आगे जानते हैं बरिशवराशी के जातकों के लिए करियर और वियापार कैसा रहने वाला है आने वाले साल 2023 में बरिशवराशी के जातकों के अगर बात करे करियर की तो ये वर्ष आपके लिए करियर के लिहास से काफी अच्छा रहेगा क्योंकि दोस्तों आपके करम भाव में शानी की आपके भागिये को ओर चमकाएगी सगीक्रीप द्रिश्टी भाग्याब को मजबूत हो गा और कंशेत्र में पूरी सफलता मिलेगी पूरन सफलता साथ दोस्तो शानिदेव की शुबहद है और जिसके माध्यम से दोस्तों आपकी पदोनेती की भी संभव हैं तो ऐसे में यदि आप घर या कोई बिजनस या नोकरी बदने की सोच रहे हैं तो इसके लिए आपके लिए साल 2023 काफी अच्छा रहे करियर के लिए आसे काफी ब्यास्ट रहने वला हैं अगर दोस्तों व्यपार की बात करें तो इस वर्ष आपको अपने व्यपार में आगे बढ़ने के लिए काफी कठिनाईयों का सामना करना पड़ सकता हैं अच्छे परिनाम के लिए आपको कड़ी मेहनत भी करनी होगी दृष्टी कौन सकरात्मक रखेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और आवेश में आकर कोई ऐसा निरने ना ले अपने व्यपार में जैसे दोस्तों आपको घाटा या नुकसान हो सके इस बात का ध्यार रखें और आप पर इस वर्ष काम का दबाव ज्यादा र में आगे जानते हैं स्टूडेंस की शिक्षा कैसी रहेगी व्रिशव राशी के उनके लिए आने वाला साल 2023 कैसा रहेगा दोस्तों अगर आपकी स्टूडेंस की बात करें स्टूडेंस की तो ये साल अच्छा रहेगा लेकिन इस सवश स्टूडेंस को अपके दोस्तों या रिजल्स आपको पॉजिटिव नहीं मिलने वाले स्टूडेंस को, वहीं मार्च में आप करियर के लिए स्टूडेंस कुछ महत्व को निरने लेंगे, इसके लिए आपको किसी अनववी व्यक्ति से सला लिनी चाहिए, अपने टीचर्स की मदद अगर इस वर्ष आप लेते है तो उनके लिए रिजल्स काफी अच्छे रहेंगे, स्टूडेंस अगर लापरवाई बढ़ते हैंगे स्टूडिस में तो उनको परिनाम अच्छे नहीं प्राप्त होंगे, तो इस वज़ा का दियान आपको रखना है, चलिए दोस्तों बात करते हैं, ब्रिशव राशी के जातकों के लिए प्रेम के लिए यानि कि लव लाइफ कैसी रहेगी आने वाले साल 2023 में, तो अगर आपके लव लाइफ यानि कि प्रेम लाइफ की बात करें तो दोस्तों शुकर ब्रिशव राशी के स्वामी हैं, जैसा कि आप जानते हैं, तो आपके लव लाइफ यानि कि प्रेम लाइफ जियोतिश के अनुसार इसे प्रेम और सुंदरता का दाता माना जाता है शुकर देब को इसलिए इस राशी के लोगों की लव लाइफ में प्यार हमेशा बना रहता है इस वर्ष नए रिष्टे में शामिल होने से पहले अच्छी तरह से सोच विचार करना आपके लिए अच्छा रहेगा वहीं जो लोग शादी करना चाहते हैं और अभी सोच रहे हैं साल 2030 उनके लिए कैसा रहेगा तो एकदम अच्छा रहने वाला है यानि कि अगर आप शादी करना चाहते हैं तो उन्हें सफलत आपको मिल सकते हैं प्रेम सबंदों में इस वर्ष दूरियां खत्म होंगी लव पार्नर्स के बीश और शादी की योजना बनेगी इसके लिए आपके लिए अक्टूबर का महीना काफी अच्छा रहेगा यानि कि अगर आप किसी से प्रेम करते हैं और अपने प्यार को शादी में बदलने का फैसला लेना चाहते हैं तो दोस्तो इस वर्ष आपका अक्टूबर का महीना काफी लखी रहेगा शादी के प्रस्ताब को आप सभी कार कर सकते हैं वहीं दोस्तो जो मैरिड हैं इस राशी के जात्कों को इस वर्ष आपके दामपत्य जीवन में मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है क्योंकि 2023 में ब्रिशव राशी वालों के लिए आपकी राशी से सात्वे भाव में केतू की उपसिती रहेगी जिसे आपके विवाहिक जीवन में कुछ समस्याओं का योग बनाएगी केतू की उपसिती सात्मे भाव में तो इस वर्ष आपको अपनी वाणी पर सयम रखना होगा और इस बीच आपने पार्णर से अपनी ही बातों में कुछ कह सकते हैं जिससे कुछ विवाद हो सकता हैं तो जो भी हो सोच समझ कर बोले और प्रेम पूर्वक करेंगे तो आपके दाम पत्य जिवन अच्छा रहेगा अन्यता कन्फ्यूजन के स्थितियां उत्पन हो सकती हैं जिससे आपके घर में कलह का वातावर्ण रहेगा क्योंकि दोस्तों फरिवरी से लेकर अप्रेम के बीच भी ब्रस्पती और मंगल की द्रिष्टी आपके जीवन में तनाव और रिष्टों में कलह का कारण बनेंगी ऐसे में सैयम दिखाएं और अपने गुसे पर काबू रखें वहीं दोस्तों जुलाई के बाद से स्थितियां संबल जाएंगी तो इसलिए दोस्तों जुलाई के बाद का समय मैरिट कपल के लिए भी अच्छा रहने वाला है इस वर्ष अगर परिवार के साथ आप यात्राओं का योजन बनाएंगे तो ये आपके लिए काफी अच्छा रहेगा आपके लिए और आपके लव लाइफ के लिए धार्मी कारियों में भी इस वर्ष आप व्यास्त रहेंगे आपका काम उमीद के मताबिक होगा और फल भी अच्छा मिलेगा इस वर्ष आपके पार्णर से काफी ज़्यादा धनलाब भी हो सकता है चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं जाना हमने आपके लव लाइफ के बारे में और परिवारी के जीवन के बारे में आगे बात करते हैं दोस्तों बरिशव राशी के जातकों के लिए स्वासत्य यानि कि हाल्त कैसा रहने वाला है तो चलिए दोस्तों जानते हैं दोस्तों इस साल यानकि साल दोजारतेईस में बरिश्य वराशी के जातकों के लिए स्वासत्य के अगर बात करें तो स्वासत्य इस वर्च थोड़ा कमजोर हो रहेगा साल की शुरुआत से ही आपका स्वासत्य कुछ गंबी रहेगा और आप खान पान पर भी शेच धियान देंगे तो ये आपके लिए अच्छा रहेगा हालती खाना खाएं इस साल दोस्तों पुरानी विमारी से आपको राहत मिलेगी अपरेल के महीने के बाद आपका स्वासत्य काफी अच्छा रहेगा आप छोटी सी चुटी भी ले सकते हैं अपने काम से जिससे दोस्तों आपकी सकरात्मक उर्जा वापसा सकती है तो काम के सासा दोस्तों अपनी हालत पर भी इस वर्श अगर आप धियान देंगे तो आपके हालत भी अच्छी रहेगी इस वर्ष अपनी डाइट का भी खास धियां रखें और इस वर्ष अपनी एक्सिसाइज योग आधी को अपनी डेली लाइफ में अगर आप एड़ करेंगे तो ये आपकी हल्थ के लिए काफी अच्छा रहेगा तो दोस्तो इस वीडियो में मैंने आपको बताया बरिशव राशी के जातकों के लिए कैसा रहेगा आने वाला साल 2030 उनकी लव लाइफ, परिवारिक जीवन, आर्थिक सिती, कारियर, व्यापार और स्टूडन्स की शिक्षादी के बारे में दोस्तो इस वीडियो को अपनी फैमली और फ्रेंड्स के साथ अवश्य शेयर करें दोस्तो अगर आपको हमारे द्वाराद बताईगी ये सभी जानकारी पसंद आई हो तो आप ग्यान समादान चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें